जब जब हम मनुवादी व्यवस्था को टोकते हैं कि सूरज को कैसे निगला जा सकता है, आदमी की गर्दन के ऊपर एक हाथी की गर्दन कैसे लगाई जा सकती है, कैसे मैल से बच्चे बन सकते हैं, जैसे खेत से हल जोतते हुए बच्चे पैदा निकल सकते हैं। जब हम लोग जागरूक हो जाएंगे, मैं दावे से कह सकता हूं उसी दिन सवेरा होगा। लेकिन अपने ही लोग हमें कितनी जलालत की वीडियो डालते हैं, उसको काउंटर कोई नहीं करता। मोहम्मद गौरी ने जब हिंदुस्तान के ऊपर आक्रमण किया था, तीन बार चार बार हारने के पश्चात खंडरात के अंदर छुपा हुआ था। मकड़ी को चढ़ते और उतरते देखा। सोलह बार प्रयास करने के बाद वो सत्रहवीं बार चढ़ गई। उसी से शिक्षा लेकर के एक लेटर लिखा उसने, विल कितनी मजबूत है वो ज्यादा मायने रखती है। मैं आप सब भाइयों से, मोहम्मद गौरी ने जब हिंदुस्तान के ऊपर आक्रमण किया था, तीन बार चार बार हारने के पश्चात खंडरात के अंदर छुपा हुआ था। सोचा अगर भागूंगा तो पीठ पे गोली लगेगी और अगर सामना करूंगा तो मारा जाऊंगा। लेकिन उसने एक मकड़ी को चढ़ते और उतरते देखा। सोलह बार प्रयास करने के बाद वो सत्रहवीं बार चढ़ गई। उसी से शिक्षा लेकर के एक लेटर लिखा उसने कि राजा साहब, पुर साहब, मैं संधि करना चाहता हूं और संधि के लिए मैं साथ साथ माफी भी मांगना चाहता हूं, मुझे अनुमति दी जाए। अब राजा पोरस दरबार सजा करके बैठ गया और वो घुटनों के बल चलते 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 राजा साहब की जाके जब पैर पकड़ते ही खड़ा होकर के कनपट्टी के ऊपर उसने हथियार रख दिया और उसको भरी महफिल से कैद करके कि बोलो, सबको बोल दो, हथियार डाल दो, नहीं हम तो मरे हुए हैं, आपको मार देंगे। युद्ध जीत गए, यहां से कैदी बना करके ले गए कि हम इतनी महफिल के अंदर शायद ऊपर मंच के ऊपर डाइस पर ज्यादा लोग बैठे हैं, हम आपको कहें कि आप कम लोग लेकर के आए हैं, ये हमारी नासमझी और हमारी बेवकूफी होगी। आप इतने ही लोग अगर मार्मिक हैं और आप मिशनरी हैं, हम उस लड़ाई में हर रोज दो दो हाथ करते हैं, लेकिन अपने ही लोग हमें कितनी जलालत की वीडियो डालते हैं, उसको काउंटर कोई नहीं करता। हमारी बात को कहे हुए को काउंटर जो जो मनुवादी व्यवस्था के लोग हैं, जो काउंटर करने के लिए आप लोगों की जिम्मेवारी बनती है कि दो चार सुना दें तो शायद उसके अगले दिन जुबान बंद हो जाए। जब जब हम मनुवादी व्यवस्था को टोकते हैं कि सूरज को कैसे निगला जा सकता है, आदमी की गर्दन के ऊपर एक हाथी की गर्दन कैसे लगाई जा सकती है, कैसे मैल से बच्चे बन सकते हैं, जैसे खेत से हल जोतते हुए बच्चे पैदा निकल सकते हैं, कैसे मत्स्य भगवान आदि नारायण को पैदा कर देता है कि मछली पानी में रहती है, अंडे देती है। अगर वो अंडा देने जमीन पे आई तो मछली बची कैसे, अगर वो अंडा पानी में दिया तो वो बच्चा आदि नारायण भगवान बना कैसे। हर रोज जब इस का चीर हरण करते हैं तो अपने लोग जो भटके हुए हैं, हम उनको बुरा नहीं कहते, उनको अभी तक किसी ने सिखाया नहीं है। न उन्होंने बाबा साहब को पढ़ा, न उन्होंने महात्मा ज्योतिबा फूले, माता सावित्रीबाई फूले को पढ़ा। अरे नमन कीजिए इन लोगों को, ये भी अकेले थे, कीचड़ और पत्थर खा करके आपको आज कुर्सी पर बैठाने के काबिल करके शिक्षा दे करके, वही जोत बाबा साहब ने आपको संविधान में लिख करके दी। मत डरें, मत घबराएं कि हम अकेले हैं। आज अकेले नहीं हो। कल तक मीडिया हमारी बात नहीं उठाता था। अगर मीडिया के चैनल हमसे भी कांटेक्ट करेंगे, हम प्रयास करेंगे कि इन भाइयों को सपोर्ट करें, क्योंकि हमें ज्यादा से ज्यादा सोशल मीडिया के माध्यम से, यहां भले संख्या कम हो, हमारे लोग ना आए, लेकिन अपने चैनलों के ऊपर सब्सक्राइब करके, अपने चैनलों को पोस्ट रोज डाल करके अपने लोगों तक अंधविश्वास का चीरहरण करते रहें। जब हम लोग जागरूक हो जाएंगे, मैं दावे से कह सकता हूं, उसी दिन सवेरा होगा। सवेरा होने जा रहा है। बाबा साहब ने स्वर्ण अक्षरों में लिख रखा है कि बीसवीं सदी मनुवाद की है, अंधविश्वास और पाखंड की है। इक्कीसवीं सदी का भी बाईसवां साल चला है और बाईस साल में आप लोगों के अंदर इतने चैनल यहां पर खड़े हैं। मैं सल्यूट करता हूं इन भाइयों को कि जो लोग आज कम से कम आपकी बात को पहुंचाने के लिए पूरे देश भर में, पूरे विश्व में ये बात चली जाएगी। मित्रों, भाषणों में कुछ रखा नहीं है, एक्शन में कुछ रखा है। डरे मत कि हम अकेले हैं, हम अकेले नहीं हैं, हम आपके साथ हैं। चिंता करने की जरूरत नहीं। आप जहां लगे बस लगे रहें, मिशन का काम करते रहें। बाबा साहब ने जैसे किया था, माता सावित्रीबाई फूले और पेरियार रामास्वामी, गाड़गे साहब, ना जाने कितने महापुरुषों ने, बाबू जगदेव प्रसाद और अभी वामन मेशराम जी, काशीराम जी जैसे बहुत सारे लोग काम करने के लिए आए हैं। हम आपको रास्ता दे करके जाएंगे, ये दुआ करते हैं हम।